हेलो साथियों, पेपर हुआ लीक और UP TET की परीक्षा हुई निरस्त। इस खबर को जानते हैं विस्तृत रूप में। 28 नवंबर 2021 को आयोजित होने वाली UP TET, it means Uttar Pradesh शिक्षक पात्रता परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। paper leak की आशंका में उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा को निरस्त कर दिया गया है एटीएस की सूचना पर। परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने दोनों पारियों की परीक्षा को इसलिए निरस्त कर दिया क्योंकि कुछ जगह एटीएस ने बताया कि परीक्षा लीक हुई है और उसकी पुष्टि भी हुई है। इसी आधार पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय कुमार उपाध्याय ने बताया कि दोनों पारियों की परीक्षा निरस्त कर दी गई है और TET 2021 रविवार को होने वाली दोनों पारियों की परीक्षा होनी थी। और प्रदेश भर में प्रथम पाली में 10 बजे से और साढ़े बारह बजे तक दो हज़ार पाँच सौ चौवन केंद्रों पर प्रथम पाली की परीक्षा प्रारंभ होनी थी। और ठीक ऐसे ही उच्च प्राथमिक स्तर के लिए दो बजकर के तीस मिनट से और पाँच बजे तक इस परीक्षा का आयोजन होना था और ये परीक्षा सत्रह सौ चौवन केंद्रों पर आयोजित होनी थी, लेकिन परीक्षा स्थगित कर दी गई है। उल्लेखनीय है कि UP TET प्राथमिक स्तर की परीक्षा के लिए तेरह लाख बावन हज़ार और अपर प्राइमरी एग्ज़ाम के लिए, it means उच्च प्राथमिक स्तर के लिए आठ लाख तिरानवे हज़ार अभ्यर्थियों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया था। इससे पहले भी 2019 में आयोजित हुई UP TET में 16 लाख और 2018 में तकरीबन 11 लाख अभ्यर्थियों ने भाग लिया था। टीईटी परीक्षा में पहली बार इतनी बड़ी संख्या में अभ्यर्थी भाग लेने जा रहे थे। एटीएफ की सूचना के अनुसार Mathura, Ghaziabad व Meerut में paper leak होने का मामला सामने आया है। कई सारे अभ्यर्थी तो परीक्षा होने वाले अपने केंद्र पर पहुंच चुके थे और उनको ये सूचना जैसे ही मिली तो उनको बड़ी निराशा हुई। सच में ये बहुत बड़ी बुरी खबर है उन सभी के लिए, क्योंकि बहुत मेहनत करते हैं और एंड में केंद्र पर पहुंच करके पता चलता है कि परीक्षा कैंसिल हुई, निरस्त हुई, तो ठीक नहीं होता। तो मुझे लगता है कि सरकार को इस बारे में कुछ अच्छी पहल करनी चाहिए ताकि इन अभ्यर्थियों को नुकसान न हो। ये परीक्षा फिर से होगी और जिसके लिए आपको मैं इस चैनल पर बताता रहूँगा कि कब ये परीक्षा होनी है और उसका शेड्यूल क्या रहेगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको ठीक लगी होगी। दोस्तों, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब विद बेल बटन करना ना भूलें। आगे भी आपको इस तरीके की सटीक जानकारी मिलती रहे। जय हिंद दोस्तों।